नमस्कार, मैं हूं ANUBHAV SHUKLA और आप देख रहे हैं खास बात। खास बात में आज हमारे जो खास मेहमान हैं वो एक ऐसे घराने से हैं जिसने भारत की राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। अमेठी हमेशा से ही यूपी की सियासत में काफ़ी महत्वपूर्ण रहा है क्योंकि CONGRESS का ये गढ़ माना जाता रहा है। लेकिन बहुत कम लोग इसके जानते हैं कि आखिर CONGRESS में गांधी परिवार को अमेठी लाने वाला कौन है। 1980 में जब सबसे पहले SANJAY GANDHI अमेठी से चुनाव लड़े तो उन्हें अमेठी लाने का श्रेय जाता है अमेठी के राजा DR. SANJAY SINGH को, जो खास बात में आज हमारे खास मेहमान हैं। सर, खास बात में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, जहां से हमने बात शुरू की, 1980 में SANJAY GANDHI को सबसे पहले आप अमेठी लाए, उससे पहले एक गांव है वहां पर उन्होंने श्रमदान किया और कहते हैं कि वहीं से वो एक्टिव पॉलिटिक्स में आए। कहाँ से आपकी दोस्ती हुई, कहाँ से आपने अमेठी को ही क्यों चुना आखिर?
ऐसा है कि हम पहले टेनिस के खिलाड़ी थे और जिस समय SANJAY GANDHI जी 1976 में जिस श्रमदान की आप बात कर रहे हैं, उस श्रमदान में 1976 में उन्होंने ऑल इंडिया युवक CONGRESS के देश भर के तमाम सारे लगभग 200-250 लड़कों को वहाँ बुलाया था श्रमदान करने के लिए। उसके थोड़े ही दिन बाद मैं लंदन जा रहा था टेनिस की अपनी कोचिंग के लिए, लेकिन जब SANJAY GANDHI जी आए वहाँ और उन्होंने इंदिरा जी ने अपने मेरे पिताजी से चर्चा की कि ये चुनावी राजनीति में शामिल होना चाहते हैं, तो उन्होंने कहा क्यों नहीं अमेठी से, आप रायबरेली से चुनाव लड़ती हैं और इनको अमेठी से चुनाव लड़ाइए। उसी समय से हमारी उनकी मुलाकात हुई और उसी समय से मैं उनके साथ युवक CONGRESS में सक्रिय हुआ।
सर, ये सवाल महत्वपूर्ण इसलिए है कि जब भी चुनाव की बात आएगी, यूपी की बात आएगी, तो अमेठी के बिना वो पूरी नहीं होती। आखिर अमेठी में क्या ऐसा खास है?
अमेठी में खास ये है कि हमारे पूर्वज नौ सौ छाछठ में आए थे, ग्वालियर के पास नरवरगढ़ है वहाँ से, और अमेठी उस समय बहुत सारे राज, छोटे-छोटे राज्य थे, वो सब मिला करके उन्होंने अमेठी की स्थापना की। और अमेठी आज़ादी की लड़ाई में बहुत बड़ा योगदान था। हमारे ग्रेट ग्रैंडफादर महाराज लाल माधव सिंह जी 10 साल तक अंग्रेज़ों से लड़े थे। भगत सिंह जी, चंद्रशेखर आज़ाद जी, ये सारे लोग अमेठी में आके रहे हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का किसान का आंदोलन वहीं से शुरू हुआ था। तो इस तरह से ऐतिहासिक महत्वपूर्ण उसका है। और आज स्वतंत्र संग्राम से लेकर के आज़ाद, आज़ादी के बाद भी CONGRESS के प्रति वहाँ पर CONGRESS के लोगों की आस्था रही। हमारे बाबा के समय से ही CONGRESS के प्रति और खादी के, गांधी जी के, इनके सबके का रुझान था। आज इसी वजह से गांधी परिवार और अमेठी परिवार इकट्ठा हुआ।
सर, आपने वो बात कह दी जो मैं पूछने वाला था। 1980 में SANJAY GANDHI जीते, फिर असामयिक मौत के चलते फिर आप राजीव गांधी को आपने मनाया और वो वहाँ से चुनाव लड़े।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
फिर उसके बाद लगातार गांधी परिवार या उनके करीबियों के पास वो सीट रही। बीच में एक बार आपने सतीश शर्मा जी को वहाँ पे हराया। अब 2004 से राहुल गांधी अमेठी का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, लेकिन आज भी अमेठी इतना पिछड़ा हुआ क्यों है? लगातार BJP जब सत्ता में नहीं थी उससे पहले भी ये बात कहती थी कि अमेठी पिछड़ा हुआ है। अमित शाह हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, हर रैली में, हर जनसभा में ये बात कहते हैं कि देखिए CONGRESS के युवराज जहां से जीतते उस अमेठी का हाल क्या है।
ऐसा है, भारतीय जनता पार्टी के जितने भी बड़े से बड़े नेता हैं सब झूठ बोलने के बहुत बड़े महारत उनको हासिल है। प्रधानमंत्री जी ने झूठ बोल करके इस देश को ठगा और उन्नीस दो हज़ार चौदह में जो बोल बोल करके वो आए सरकार में, आज आप जानते हैं वो सब हवा हवाई है। मैं कह रहा हूँ अमेठी का विकास इतना हुआ है जितना कोई सोच नहीं सकता। मेरे बचपन में वहाँ पर कोई भी काली सड़क नहीं थी। राजीव गांधी, SANJAY GANDHI जब से आए तब से बीस हजार करोड़ से ज़्यादा का इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पर जमा है अमेठी में। वहाँ पर एच ई एल लग गया, बी एच ई एल लग गया, हजारों लड़कों को वहाँ नौकरी मिली, तमाम सारा वहाँ कारखाना आया। ये सारा चीज़ ही तो विकास का माध्यम बनता है।
पर सर तमाम कारखाने तो बंद हो गए हैं और 2004 से 2014 तक तो यूपीए की सरकार थी, क्या उनको शुरू करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए थी?
और मैं आपको बताऊं कि ज़्यादातर वहाँ पर फैक्ट्रीज जो बड़ी-बड़ी लगी सब चल रही हैं। छोटे दो एक कारखाने जिन्होंने उद्योगपति ने लगाया, जिन्होंने लोन लिया, नहीं अदा कर सके तो वो बंद हो गए, उनको चलाने का भी प्रयास हुआ। और मैं आपको जानकारी करा दूं, जो भारतीय जनता पार्टी के तमाम सारे नेता और SMRITI IRAni चर्चा करती हैं, अमेठी के तमाम सारे बीसों जो rahul gandhi जी ने फूड पार्क इस तरह के बीसों ऐसे उद्यम वहाँ पर लाए, ये सब उठा करके ये ले गए। इन लोगों की जब से 2014 से सरकार आई तो ये विकास CONGRESS ने किया, हजारों और लाखों करोड़ का वहाँ काम हुआ। जो काम बंद हुआ इनकी सबकी अगुवाई में हुआ, जो आज तक झूठ का पुल बांध रहे हैं,
यानी कि CONGRESS ने विकास किया, BJP की सरकार जब से रोक रही है अमेठी।
रोक रही है। कई वहां से कारखाने वहां से वापस ले गई, वहां जो अमेठी के लिए फैसला जिनके बारे में हुआ था।
सर एक और सवाल, एक और चर्चा है सत्ता के गलियारों में कि इस बार प्रियंका गांधी अमेठी आ सकती हैं, rahul gandhi रायबरेली शिफ्ट हो सकते हैं, क्योंकि सोनिया जी की तबीयत ठीक नहीं है, शायद ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि आपका तो लंबा जुड़ाव है।
मुझे, मुझे, मुझे लगता है इसके बारे में उन लोगों को स्वयं फैसला लेना है।
और
rahul gandhi अमेठी से चुनाव लड़ेंगे, रायबरेली से कौन चुनाव लड़ेगा आज तक तो यही तय है कि सोनिया जी लड़ेंगी। ऐसे बारे में कोई अभी आधिकारिक कोई सूचना किसी से नहीं है।
अगर प्रियंका गांधी आती हैं, चुनाव लड़ती हैं, तो CONGRESS को फायदा नहीं होगा पूरे देश में?
CONGRESS को तो पूरे देश में फ़ायदा होने वाला है, प्रियंका गांधी आती हैं या नहीं आती हैं, इसका काम तो सारा नरेंद्र मोदी और उनकी पार्टी ने और उनकी झूठ ने कर दिया है, उनके घोटालों ने कर दिया है, राफेल ने कर दिया है, और तमाम सारे जो इन्होंने उद्योगपतियों को फ़ायदा पहुंचाया, जो हजारों करोड़ लेकर के इस देश से निकल गए, ये सारे ऐसे मुद्दे हैं जो CONGRESS को स्थापित करेगी और इनको नेस्त नाबूद करेगी।
1980 में जब SANJAY GANDHI जीते, आप लेकर गए, फिर उनकी डेथ के बाद राजीव गांधी को भी आपने मनाया कि अमेठी से ही चल के चुनाव लड़िए, तो प्रियंका गांधी से आप बात क्यों नहीं करते कि ये आपके पिताजी यहाँ से जीतते आए हैं, आप आइए यहाँ से चुनाव लड़िए, और अमेठी की जनता ने हमेशा ही CONGRESS को आगे बढ़ाया है।
मुझे लगता है कि प्रियंका गांधी भी सक्षम है, एडल्ट हैं, बहुत समझदार हैं और परिवार में भी बहुत अच्छा उनकी राजनीतिक समझ है। ये फैसले उन्हीं पर ही छोड़ा जाए।
ऐसा तो नहीं कि रॉबर्ट वाड्रा का नाम बार बार BJP लेती है, शायद इस वजह से प्रियंका गांधी राजनीति में आने से बचती हैं?
ऐसी कोई बात नहीं है। भारतीय जनता पार्टी जब ये हार की तरफ होती है, भारतीय जनता पार्टी जब अपने लिए किसी तरह से जिंदा रहने की कोशिश करती है तो पाकिस्तान का नाम लेती है। इसी तरह से आज कुछ दिनों से आप देख रहे हैं पाकिस्तान की बड़ी चर्चा हो रही है, कोई भी मामला हो उसमें पाकिस्तान घुस जाता है। आज भारतीय जनता पार्टी के लिए बचाने के लिए कोई आधार नहीं बचा। रॉबर्ट वाड्रा इंदिरा परिवार के कोई वीक लिंक नहीं है, बड़ी मजबूत लिंक है। उनकी चर्चा BJP करती है, उनके खिलाफ बातें करती है, लेकिन तमाम सारी जांच करने के बावजूद भी उनके खिलाफ आज तक कोई एक बात भी नहीं सामने ला पाए। आज कोई भी बात कह के भारतीय जनता पार्टी बच नहीं सकती।
सर, आपने राफेल की बात की, जिस तरीके से rahul gandhi राफेल के मुद्दे पर लगातार आक्रामक हैं वो हमने देखा है, उनकी स्टाइल बदली हुई है, प्रधानमंत्री पर सीधा हमला बोल रहे हैं, चौकीदार चोर है, इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये ठीक है राजनीति में?
राजनीति में हर वो चीज़ ठीक है जो जनता को अच्छी तरह से अपील करे। आज जनता इनको एक्सपोज देखना चाहती है। जनता चाहती है भारतीय जनता पार्टी की जो जुमलेबाजी थी, भारतीय जनता पार्टी के जो झूठ के पुलिंदे थे, वो जनता के सामने सब उजागर हो गए हैं। आज जनता ही जिस तरह से इन्होंने सोशल मीडिया में उन 2014 में अपने को स्थापित करने के लिए दुनिया भर का झूठ CONGRESS के खिलाफ बोला था, आज वही सोशल मीडिया पलट करके इनके खिलाफ उन्हीं हथियारों का उपयोग कर रही है और जनता स्वयं ये सारी चीज़ें सुनना चाहती है।
कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ नहीं है सर, खाली बयान दे रहे हैं, rahul gandhi हो, रणदीप सिंह सुरजेवाला हो, तमाम लोग खाली बयान दे रहे हैं।
घूसखोरी का आज तक कहीं कोई रिसीट आपने देखा है किसी का? जब किसी का नहीं देखा है तो इनकी भी झूठ का कोई रसीद तो नहीं होगी। लेकिन जो उस समय के प्रेसिडेंट थे उन्होंने कह दिया, जो हर तरह से ये दाम तय हुआ था राफेल को वो चेंज हो गया, एचएल को हटा करके अनिल अंबानी आ गए। इसके अलावा अब और क्या प्रमाण आप जानना चाहते हैं? मुझे नहीं लगता कि नरेंद्र मोदी जी कोई रसीद देने वाले हैं कि मैंने इनसे खा, पैसा खाया है, ये रसीद आपके सामने है।
बोफोर्स की याद आती है आपको जब राफेल का मुद्दा उठ रहा है तो?
जी हाँ, बोफोर्स को पूरा याद आता है, अच्छी तरह से याद आता
आप रा, राजीव गांधी का साथ छोड़कर चले गए थे।
है। मैंने राजीव गांधी का साथ किसी ने बोफोर्स पे छोड़ा था। हमारे उनके व्यक्तिगत और इमोशनल संबंध थे। जीवन में बहुत सारे लोगों की गलतियां होती, वो भी मेरी एक बहुत बड़ी गलती थी।
आप SONIA GANDHI के खिलाफ भी चुनाव लड़े, वो भी गलती है।
जी हाँ, लड़ा था, वो भी गलती थी। वो मैं स्टेटमेंट में, अखबार में पब्लिक तौर पर बहुत पहले ही कह चुका हूँ।
सर, क्या लग रहा है कि rahul gandhi को लग रहा है क्या कि जिस तरीके से बोफोर्स के मुद्दे ने उनकी जो CONGRESS की तब सरकार थी उसको चलता कर दिया था, राफेल का मुद्दा मोदी जी को सत्ता से हटा देगी, इसी वजह से इतने आक्रामक हैं क्या इस मुद्दे?
नहीं नहीं, राफेल का मुद्दा भी एक मुद्दा हो गया है, क्योंकि इसमें प्रधानमंत्री बहुत बुरी तरह से व्यक्तिगत तौर से फंस गए हैं। ये डील प्रधानमंत्री जी ने फ्रांस में जाकर के वन टू वन इन्होंने प्रेसिडेंट के साथ की थी। उसमें ना कोई कमेटी थी, ना कोई इनके एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री या कोई सेक्रेटरी लेवल इन्वॉल्व था। अचानक उसका दाम चेंज हो गया, अचानक उसकी टेक्नोलॉजी चेंज हो गई, अचानक उसके अलायंस पार्टनर चेंज हो गए, अचानक इनकी हर चीज़ें जब चेंज हो गई, तो मुझे लगता है इससे बड़ा और प्रमाण देने की कोई आवश्यकता नहीं है। और जनता किसी को बदलने के लिए हर कोई चीज़ों को मुद्दा बना लेती है। ये ऑलरेडी अब CONGRESS का या किसी हमारा आपका मुद्दा नहीं है, ये आम देश की आम जनता का मुद्दा है।
यानी जनता CONGRESS के साथ आएगी इस मुद्दे पे?
जनता आ चुकी है, भाजपा को वो हटाना चाहती है। कभी भी देश की जनता ने कभी वोकल होकर बात नहीं की, चुनाव में अपने फैसले वो दिखाएगी।
पर सर, BJP तो बार-बार ये कह रही कि दरअसल रॉबर्ट वाड्रा के जो दोस्त हैं संजय भंडारी, उनको जब ये नहीं मिल पाया काम, इसमें कमीशन नहीं मिल पाया, तब CONGRESS इसे मुद्दा बना रही है, वो नहीं चाहती है कि राफेल डील हो पाए।
निहायत भारतीय जनता पार्टी झूठ बोल रही है, जैसे 100 झूठ बोल चुकी है वैसे 101वीं झूठ ये भी है।
आपको लग रहा है कि rahul gandhi अब इतने परिपक्व हैं राजनीति में कि देश को संभाल सकते हैं?
राजीव गांधी, rahul gandhi जी परिपक्व पहले भी थे, आज भी हैं और कल भी रहेंगे और देश के प्रधानमंत्री बन करके इस देश का सुधार करेंगे।
जब से अध्यक्ष बने हैं तमाम राज्यों में इलेक्शन हुए तो CONGRESS तो हारती जा रही है।
CONGRESS हारती जाती रही, अब आप 77 में भी हारी थी, लेकिन 80 में तो पूरा इस देश में जीत गई। आने वाले उन 2019 का इंतजार कीजिए, आप देखेंगे परिणाम।
BJP तो कहती है कि rahul gandhi उसके मैस्कॉट हैं, जीत के मैस्कॉट हैं, जहां वो जाते हैं BJP जीत जाती है।
भारतीय जनता पार्टी बहुत कुछ कहती रहती है, वो झूठ बोलती है, वो भी एक झूठ है। और मैं एक बात ये पूछता हूँ आपसे, 2000 इस जनता में डेमोक्रेसी, इस देश में डेमोक्रेसी है, प्रजातंत्र है। इस देश की जनता ने आज़ादी के 70 साल में 60 साल CONGRESS को क्यों चुना? भारतीय जनता पार्टी साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल में ही ढेर हो जाती है। उसी तरह से ये अब की ढेर होगी और दोबारा 25-30 साल तक कभी नहीं आएगी।
चलिए फिलहाल खास बात में वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो DR. SANJAY SINGH से ये जरूर जानने की कोशिश करेंगे कि पिछले 28 वर्षों से यूपी की सत्ता से CONGRESS गायब है, क्या उन्हें मलाल नहीं होता है? वो दो बार यहाँ मिनिस्टर रहे हैं, CONGRESS की आखिर इतनी बुरी स्थिति के लिए वो किसको जिम्मेदार मानते हैं? फिलहाल वक्त है ब्रेक का।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है खास बात में। आज हमारे खास मेहमान हैं CONGRESS के राज्यसभा मेंबर, अमेठी राजघराने के राजा DR. SANJAY SINGH। सर, ब्रेक से पहले तमाम बातें हुई, आपने उस बात का भी जिक्र किया कि कैसे गांधी परिवार और अमेठी राजघराने का संबंध रहा। हम जब आपके बारे में कुछ पढ़ रहे थे, खोज रहे थे कि क्या चीज़ें आपसे पूछी जाए, एक चीज़ मैंने पढ़ी कि 1926 में आपके जो परदादा थे उन्होंने मोतीलाल नेहरू जी को एक सुझाव दिया था कि आनंद भवन का निर्माण कराएं, यानी बहुत पुराना रिश्ता है राजघराने का और गांधी परिवार का।
जी हाँ, पंडित मोतीलाल नेहरू जी हमारे रियासत के वकील थे और ये 18वीं शताब्दी में लास्ट में 1890 के आसपास तब से लेकर के हम लोगों का इस परिवार का बड़ा लंबा रिश्ता चला और आज भी चल रहा है। तभी संबंध से पंडित जवाहरलाल नेहरू भी हमारे परिवार के संपर्क में आए थे, इंदिरा जी भी कई बार अमेठी आई गई और उसी समय से हम लोगों का ये रिश्ता है। और हमारा अमेठी का सौभाग्य है कि अमेठी के हमारे राज परिवार के महापुरुषों ने जिस तरह से आज़ादी की लड़ाई में और देश के में और जनता की सेवा में, प्रजा की सेवा में काम किया, उसी तरह से इस परिवार से जुड़ने के बाद भी अमेठी का नाम ऊंचे ही होता चला गया और आज भी अमेठी की जनता में हमारे परिवार का, इस परिवार का संबंध लोगों की चर्चा का विषय है। और हमें भरोसा है कि आने वाले समय में rahul gandhi जी के नेतृत्व में अमेठी का दिन का विकास दिन प्रतिदिन और अच्छे दिन आएंगे।
अच्छे दिन आएंगे अमेठी के, वो तो लेकिन BJP कह रही है अच्छे दिन आएंगे।
अमेठी में भी अमेठी अमे अच्छे दिन तो वो देश के ला चुके हैं, लेकिन अमेठी के अच्छे दिन हर समय आए इस परिवार से।
नहीं, वो ये भी कहते हैं कि जब rahul gandhi यहाँ से जाएंगे तभी अमेठी के अच्छे दिन आएंगे।
तो अमेठी के अच्छे दिन थे, उनको उनको जैसे इस देश का विकास नहीं दिख रहा है, जैसे उनको दिख रहा है कि इस देश में 60 साल में CONGRESS ने कुछ नहीं किया, इस समय ऐसी समझदारी की बात अगर जो कर सकता है तो अमेठी के बारे में अगर कोई कमेंट करता है तो उस पर हम हंसना नहीं चाहेंगे। लेकिन मैं इतने कहूँगा कि अगर वो लोग इतने इग्नोरेंट हैं कि CONGRESS ने 60 साल में कुछ नहीं किया, तो उनके गांधी परिवार के और rahul gandhi और राजीव गांधी के अमेठी के विकास को वो कैसे देख सकते हैं।
सर, आप तो अमेठी राजघराने के राजा हैं, क्या कमी आपको अमेठी में नजर आती है?
अमेठी में कोई कमी नहीं है, अमेठी के लोग बहुत समझदार हैं। मैं देख रहा हूँ जब से बचपन से, तब से अमेठी की जैसे ग्रामीण जनता होती है, जैसे समझदार जनता होती है, वैसे अमेठी की भी जनता है। और अमेठी के लोग बहुत कनेक्टेड हैं, बहुत फोकस्ड हैं, बहुत चर्चा में हैं और इस बात का सभी लोग लोगों को प्रसन्नता है।
सर, जब SANJAY GANDHI आए, कहते हैं कि CONGRESS के लिए जो एक्टिवनेस उन्होंने दिखाई या जिस उनके समय में जितनी पॉपुलर हुई युवाओं के बीच, आपको लग रहा है कि आज के समय में यूथ के बीच rahul gandhi की वो इमेज है?
मुझे लगता है कि युवक CONGRESS और युवा लोगों में, इस देश के नौजवानों के बीच में आज गरीबी के खिलाफ, आज तमाम सारी बेरोजगारी के खिलाफ, किसानों के के खिलाफ जो भी चीज़ें आज भारतीय जनता पार्टी से युवा वर्ग परेशान रहा है, उसकी राजीव गांधी, rahul gandhi जी एक आवाज़ बन करके निकले हैं, एक होप बन के निकले हैं। और हमें भरोसा है आने वाले टाइम में आज पैंसठ परसेंट इस देश का नौजवान, नौजवानों की जनसंख्या है, दुनिया में सबसे ज़्यादा युवा आज भारत है। ऐसे में rahul gandhi एक मैस्कट नौजवानों के हैं और आगे और भी बढ़कर चढ़ कर के सामने आएंगे।
सर, 1988 में बोफोर्स का मामला हुआ, तब आप CONGRESS छोड़ के चले गए जनता दल में, फिर उसके बाद आप फिर आए CONGRESS में। 2003 से पहले उन्नीस सौ अंठानवे में आप फिर BJP में चले गए, उन्नीस सौ निन्यानवे में फिर आप सांसद भी बने, 2003 में वापस CONGRESS में आए। फिर 2013 में जब यूपीए की सरकार थी, आखिरी वक्त में आप नाराज़ इसलिए हो गए थे क्योंकि मंत्री नहीं बनाया गया था, तब चर्चा थी कि आप फिर BJP जा सकते हैं, फिर आपको राज्यसभा का मेंबर बनाया। ऐसी गुंजाइश आगे भी बन सकती है क्या?
ऐसा है जो बारे आप बातें आप कह रहे हैं कि इसमें काफ़ी सच्चाई नहीं है। मैं भाजपा में केवल एक बार गया था, जिसके बारे में मैं आपको बता चुका। अभी 2014 में जब राज्यसभा में सांसद बना, इसके इस इस संबंध में कहीं भी किसी पार्टी में आने जाने की बात नहीं है। आगे हमें कहीं नहीं जाना है, CONGRESS में ही रहना है और CONGRESS ही इस देश के उपयोग में है, देश के उपयुक्त है और देश की जनता और इस देश के संविधान और इस देश के हालात के मुताबिक ही है। इस पार्टी के अलावा और कोई इस देश के योग्य पार्टी नहीं है।
सर, पार्टी के एक पूर्व एमएलसी हैं और पार्टी में उपाध्यक्ष थे, अभी कल ही उन्होंने अपना रेजिग्नेशन rahul gandhi को भेजा और ये कहा है कि पार्टी अध्यक्ष तो सेलिब्रिटी या फिर ऐसे लोगों को बना रहे हैं जो दूसरे दलों से आए हुए हैं, और इसी को इशू बनाकर उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया। कहा 45 साल मैंने CONGRESS की सेवा की, अब मैं आजीवन सदस्यता से इस्तीफा देता हूँ।
उनका कोई अपना व्यक्तिगत मामला होगा, उन्होंने किस उद्देश्य से किया मुझे इसकी जानकारी नहीं है।
सर, यूपी की अगर बात करें, तकरीबन 16-17 महीने हो गए हैं योगी सरकार को सत्ता में आए, वो तो कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट किया है, बहुत ज़्यादा काम उन्होंने यूपी के लिए किया, आपको नज़र आ रहा है?
मुझे लगता है इस प्रदेश में किसी को नहीं नज़र आ रहा है। और योगी जी के जब कंट्रोल में ही कुछ नहीं है, न संगठन है, न सत, सत्ता है, न प्रशासन है, और न ही दिल्ली में उनके आला कमान ये चाहते हैं जिस तरह से यहाँ पर उत्तर प्रदेश में चल रहा है। मुझे लगता है इस समय प्रदेश में और दिल्ली में कंपटीशन सिर्फ हवा हवाई के चल रहा है कि वो ज़्यादा लंबा मार रहे हैं कि ये ज़्यादा लंबा मार रहे हैं, लेकिन जनता ये सब चीज़ बड़ी नज़दीक से देख रही है। हर चीज़ बड़ा खस्ता हाल है, दिल्ली में भी, लखनऊ में भी।
सर, यूपी की एक ये हमने हमेशा समस्या देखी है और बार बार आप लोग भी आरोप लगाते हैं, जब अखिलेश यादव थे मुख्यमंत्री तो यादववाद हावी था, अब योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री तो CONGRESS के ही लोग कहते हैं कि बहुत ज़्यादा ठाकुरवाद हो रहा है। आप तो खुद एक बड़े राजपूत लीडर हैं, आपको लग रहा है कि ठाकुरों को फेवर कर रही है सरकार?
जब प्रदेश की जनता ही बेहाल है तो उसी जनता में हर बिरादरी के लोग हैं।
आज किसी कोई एक क्षत्रिय महासभा या कोई समाज के लिए सरकार नहीं होती, सरकार प्रदेश की जनता के लिए होती है। अगर ये प्रदेश सरकार फेल है जनता के हितों की रखवाली करने के लिए, तो उसमें हर आदमी हताश और निराश है।
सर, 2017 में आप समाजवादी पार्टी के साथ आपने गठबंधन किया और पार्टी को महज सात उसके विधायक चुन के आए, क्या ये गलती नहीं थी आला कमान की? अगर वो अकेले लड़ते तो शायद ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करते।
मुझे लगता है कि इस समय गलती निकालना कि किसने गलती किया, क्या नहीं किया, असली चीज़ ये हुई कि हमें लगता है हम लोग उस समय जनता की भावना को समझ नहीं पाए।
2019 में उस गलती को तो नहीं दोहराएंगे, अकेले लड़ेंगे या महागठबंधन में फिर शामिल होंगे?
मोदी मोदी को हराने के लिए जो आवश्यक होगा वैसा किया जाएगा।
तो मायावती तो छत्तीसगढ़ में अकेले चली गई अजीत जोगी के साथ, आपका साथ दिया नहीं। मध्य प्रदेश में वो अलग कह रही लड़ेंगे, समाजवादी पार्टी में अखिलेश यादव भी।
rahul gandhi जी ने अभी तक जो बात कही है कि हमारा विचारों का गठबंधन होगा, विपक्ष मोदी को हराने के लिए जैसा कदम आवश्यक समझेगा कदम उठाएगा, और मुझे लगता है कि उससे हट करके अभी किसी भी पार्टी के किसी नेता ने ऐसा कोई चीज़ ऑन रिकॉर्ड कुछ नहीं कहा है।
महागठबंधन का फिर नेता कौन होगा, पीएम कौन बनेगा अगर जीत के आते हैं आप लोग तो?
rahul gandhi जी ने जो अंतिम स्टेटमेंट इस बारे में दिया है, उन्होंने कहा है कि हमें मोदी को हराने के लिए हम कोई भी कदम उठा सकते हैं, प्रधानमंत्री बनने का या ना बनने का फैसला बाद में भी हो सकता
यानी उन्हें भी डाउट है कि उनके नाम पे लोग सहमत नहीं होंगे।
है। ऐसी कोई बात नहीं है, पार्टी लीडरशिप उनको आगे रखती है, CONGRESS उनको आगे रखेगी। हमें पता है कि हमारी सबसे ज़्यादा सीटें CONGRESS की होगी और जब से जब जिस पार्टी की सबसे ज़्यादा सीट होती है उसी का प्रधानमंत्री बनता है।
क्या मायावती तैयार हो जाएंगे, शरद पवार तैयार हो जाएंगे, ममता बनर्जी तैयार हो जाएंगे इसके लिए?
अगर उनके मन में यह भावना होगी कि मोदी को हराना चाहिए तो वो हर सारे लोग तैयार हो जाएंगे।
चलिए फिलहाल खास बात में वक्त है एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो DR. SANJAY SINGH से ये ज़रूर जानना चाहेंगे कि 2014 में जब अमेठी रियासत में जो विवाद हुआ था, अब क्या वो विवाद पूरी तरह सुलझ गया है और अब आगे उनकी क्या रणनीति रहने वाली है। फिलहाल वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है खास बात में। आज हमारे खास मेहमान हैं CONGRESS के राज्यसभा मेंबर और लोकसभा चुनाव की जो CONGRESS की कमेटी है उसकी प्रचार समिति के सदस्य DR. SANJAY SINGH. Sir, break से पहले तमाम बातें हुई, आप कह रहे हैं कि ये rahul gandhi ने पहले ही कहा है कि मोदी को हराने के लिए बाद में तय करेंगे कि कौन प्रधानमंत्री होगा, पहले ज़रूरी है कि सीटें ज़्यादा आएँ।
क्या यूपी में तो हमें दिख नहीं रहा है कि आप कुछ महागठबंधन की ओर आगे बढ़ रहे हैं, ना मायावती से बात हो रही, ना अखिलेश यादव से बात हो रही है, ना अजीत सिंह की पार्टी से बात हो रही है, तो आखिर आप साथ आएंगे कब? अब तो इतना वक्त भी नहीं बचा है।
नहीं, आप ऐसा अंदाज क्यों कर रहे हैं कि किसी से बात नहीं हो रही है? किसी से बात ऑन रिकॉर्ड और मीडिया के माध्यम से नहीं हो रही है। हो सकता है सबसे बात हो रही हो बिना हमारी आपकी जानकारी के। तो जब मैं आपसे कह चुका कि rahul gandhi जी ने कहा है कि हमारे विचारों के गठबंधन हो चुके हैं और मोदी को हराने के लिए हम लोग कोई भी कदम उठाएंगे, तो हमको ये मान के चलना चाहिए कि ये, ये सीरियस लीडरशिप, राष्ट्रीय लीडरशिप, CONGRESS पार्टी की लीडरशिप rahul gandhi कह रहे हैं, तो उसमें ही उसी के तथ्य को मानना चाहिए। ये जो चर्चाएं हो रही हैं और जो इधर उधर के स्टेटमेंट आ रहे हैं, इसके बारे में भटकने से कोई फायदा नहीं।
आप जब चुनाव में जाएंगे, जो बहुत जल्द होंगे, किन मुद्दों को लेकर सबसे ज़्यादा आप अटैक करेंगे?
हमारे, हमारे मुद्दे अटैक करने की मुद्दे जो उन्होंने प्रधानमंत्री ने दिए हैं, सबसे बड़ी मुद्दे तो उन्होंने स्वयं बनाया है। जो कहा है वो नहीं किया है, जो बोला है वो झूठ बोला है, जो उन्होंने देश की तस्वीर और देश दुनिया को दिखाई है ऐसा कुछ नहीं हुआ है। आज राफेल की भी घोटाले में फंसे हुए हैं। आज तमाम सारे उद्योगपति हजार हजारों करोड़ का चूना लगा के निकल गए हैं। आज इन्होंने कहा कि आ, सर्जिकल स्ट्राइक हुई और काला धन आएगा और जीएसटी लागू किया और उन्होंने नोटबंदी किया, सारा देश का कायाकल्प करने की बात कही थी। इन्होंने कहा था देश में आर्थिक आज़ादी आ जाएगी नोटबंदी के बाद, वो सारी चीज़ कुछ नहीं हुई। दो करोड़ नौकरी दिलाएंगे, ऐसा कुछ नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि देश में गरीबी खत्म हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं हुआ। तमाम सारी चीज़ों में जब ये झूठे उल्टे पड़े हैं, आज यही मुद्दे इनके गले की फांस है। CONGRESS जिसने, जिसके साथ साठ साल इस देश को चलाने का अनुभव है, CONGRESS जिसने इसको एक सुई से लेकर के आज तमाम सारे जहाज यहाँ बन रहे हैं, तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर हुए, तमाम सारे डैम बने, बिजली का उत्पादन हुआ, जहाज बने, एक्सपोर्ट इंपोर्ट हुआ, इस देश की इकॉनमी बढ़ी, इस देश की हैसियत दुनिया में बढ़ी। आज हम समझते हैं यही सारे मुद्दे होंगे।
सर, लेकिन प्रधानमंत्री पर जिस तरीके से व्यक्तिगत टिप्पणी की जा रही है, CONGRESS की तो ये स्टाइल नहीं रही है, फिर rahul gandhi इस तरीके की भाषा क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं?
rahul gandhi इसलिए कर रहे हैं कि नरेंद्र मोदी स्वयं उन्होंने ये तमाम सारी चीजें की हैं। राफेल में डायरेक्ट वो इन्वॉल्व है, डायरेक्ट उन्होंने ही ये डील की है, एचएएल को उन्होंने ही बाहर किया है। एक्स प्रेसिडेंट फ्रांस ने कहा है कि इन्होंने ही अनिल अंबानी को बीच में लाए हैं। तो ये सारी चीज जब स्वयं वो इसमें इन्वॉल्व है तो ये टिप्पणी किसके खिलाफ की जाए?
आपके जो महागठबंधन के साथी होंगे, आप उनसे भी कहेंगे कि राफेल के मुद्दे को लेकर जनता के बीच जाएं।
सारे लोग साथ हैं इस मुद्दे पर, सारे लोग इस वर्तमान सरकार के भ्रष्टाचार के खिलाफ हैं। तमाम सारे इनकी चीज़ों जो इन्होंने गलत की है उसमें सब कोई विपक्ष साथ है, आगे भी साथ रहेगा।
आप दो बार यूपी में मंत्री रहे, केंद्र में एक बार मंत्री रहे, राज्यसभा के दूसरी बार मेंबर हैं, कोई ऐसी चीज़ जो आपको लगता है जिस पे आपको रिग्रेट होता है कि यार ये ऐसा नहीं होना चाहिए था?
तो ऐसा कोई रिग्रेट नहीं, हम ऐसा कोई काम नहीं करते जिसमें हमें रिग्रेट हो।
सर एक आखिरी सवाल, अमेठी राजघराने में अब सब कुछ ठीक है, सारी चीज़ें ओके हैं,
हमारे घराने में बिल्कुल ठीक है।
और आगे 2019 में अमेठी तैयार है BJP के जो दावे हैं उनको कमज़ोर करने के लिए?
अमेठी अगुवाई करेगा, पूरा देश तैयार है और प्रधानमंत्री मोदी जाने वाले हैं और CONGRESS आने वाली है।
क्या SANJAY SINGH साहब एक बार फिर कोशिश करेंगे कि गांधी परिवार के एक और सदस्य को अमेठी से इंट्रोड्यूस किया जाए, प्रियंका गांधी को?
किसी के परिवार का सदस्य इंट्रोड्यूस हो, ये उसी परिवार के ऊपर छोड़ना चाहिए। हमारी आपकी चिंता इस पे नहीं होनी चाहिए।
सर आप खास बात में आपने इतना वक्त दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
आज खास बात में बस इतना ही। मुझे मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।